पेट्रोल के रेट्स दिन बर दिन बढ़ते ही जा रहे हैं आज के टाइम में दिल्ली में 95 रुपीज पर लीटर हो गया है और बहुत सारी स्टेट्स में 100 भी क्रॉस हो गया है और ये कौस दिन बर दिन बढ़ते ही जाएगी इसको देखकर बजाज कंपनी न्यू रेवलुशन लेकर आई है इंडिया मार्केट में बजाज की अपकमिंग C&G बाइक येस यू है राइट तो फ्रेंड्स दुनिया की सबसे पहली C&G बाइक लाउंच होने वाली है और वो भी हमारी बजाज से तो फ्रेंड्स आज हम बजाज की C&G बाइक के बारे में बात करेंगे डिटेल में, प्राइस फेक्टर्स के बात करेंगे कब लाउंच होने वाली है, कौन से मोडल्स लाउंच होने वाले है और वीडियो को एंटर ज़रूर देखना और अगर आप नई बाइक सोच रहे हैं निनिक लिए तो थोड़ा सा रुप जाओ, क्योंकि ये बाइक लाउंच होने वाली है बहुँच जल दे सबसे पहले हम बात कर लेते हैं प्राइसिंग एनलिसिस की कि ये बाइक कितने तक ही हो सकती है जैसे कि आपको पता है कि बजाज कंपने एक्सपर्टाइज है से थोड़ा अपर होगी तो इतना तो है कि 70,000 से तो वाई उपर ही जाएगी ये सी एटी बाइक टक्कर देने वाली है होन्डा शाइन 125 को तो यानि कि ये बाइक 125 सी में आईगी अगर टक्कर दे रही है तो वाई होन्डा शाइन 125 जो है वो लगवाग है 79,800 एक शोरूम प्राइस दिल्ली में तो इसकी कॉस्ट जो हमें लगता है अराउंड अराउंड 80,000 तो जाएगी जाएगी अब हम बात करते हैं रनिंग कॉस्ट और माइलेज की जैसे के हमको पता है कि CNG के पराइस कम है एस कंपेर टू पेट्रोल एक एक एक्जामपल ले ले लेते हैं दिल्ली में 1 kg CNG रेट है 75.09 जब की पेट्रोल का रेट है 94.75 ये डिफ्रेंस रनिंग कॉस्ट में काफी जादा फर्क लेकर आता है हम expect कर रहे हैं कि बजाज की CNG बाइक 70 km पर kg माइलेज दे सकती है जो कि पेट्रोल से काफी बेटर होगी पर इसकी डिटेज्स लाउंच होने के बाद ही पता चले अब आप करते हैं हम मॉडल्स की बजाज कंपनी ने दो नए मॉडल्स को ट्रेड मार्क किया है बजाज वर 2024 को सो दोस्तों तैयार हो जाई है 5 जुलाइ को मिलते हैं बजाज की बाइक लाउंच होगी इसकी स्पेसिफिकेशन फीचर के बारे में हम ज़रूर बात करेंगे इन वीडियोस में तो दोस्तों यह थी हमारी डिटेल्ड एनलाइस अपक्मिंग CNG बाइक की जो कि 5 को सब्सक्राइब कर लीजिए मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए राइट सेव एंड टेक क्यार थैंक यू फ्रेंड्स